नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से PractiCalTechnician चैनल में। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ air filtration और फिल्टर्स के बारे में। तो HVAC system के अंदर जो एयर हैंडलिंग यूनिट्स होती हैं उनमें कई टाइप के फिल्टर का इस्तेमाल किया जाता है अकॉर्डिंग कि किस तरीके की air filtration की आपको ज़रूरत है। कहीं पर आपने देखा होगा सिंगल वॉल फिल्ट्रेशन होता है, कहीं पर तीन या चार वॉल फिल्ट्रेशन बनाया जाता है जिसमें HEPA filter, pre filter, fine filter या pocket टाइप के फिल्टर, चार तरीके के फिल्टर एक ही एचयू के अंदर देखने को मिलते हैं। कहीं पर सिंगल वॉल बनाई जाती है जिसमें pre फिल्टर आपको सिर्फ देखने को मिलता है। तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, कहाँ पर आपको सिंगल वॉल फिल्ट्रेशन की जरूरत है, कहाँ पर तीन या चार फिल्टर, वॉल फिल्ट्रेशन की आपको जरूरत पड़ेगी, आगे अभी वीडियो में आप देखने वाले हैं। इसी के साथ जो स्ट्रक्चर होता है फिल्टर्स का, Hepa फिल्टर किस तरीके का दिखता है, micro we या fine या जो pre फिल्टर है उनका स्ट्रक्चर किस तरीके का होता है, ये भी आगे चल के अभी वीडियो में आप देखने वाले हैं। Air filtration का इंपॉर्टेंस क्या है HVAC system के अंदर, किस तरीके से इसको यूज में लिया जाता है, तो जितना भी air filtration से रिलेटेड, फिल्टर से रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, नॉलेज है, वो आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलने वाला है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है फिल्टर से रिलेटेड ये वाला वीडियो। तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं air filtration के बारे में और इसके अंदर जो पॉल्यूटेंट होते हैं या प्रदूषक कारक होते हैं उनके बारे में समझ लेते हैं कि क्यों ज़रूरत पड़ती है आपको फिल्टर्स की या फिल्ट्रेशन की। तो सबसे पहले बात करते हैं HVAC system के अंदर। तो HVAC system को लगाया ही इसलिए जाता है कि आप एयर का ट्रीटमेंट कर पाएँ या ह्यूमन कंफर्ट के हिसाब से वहाँ के आसपास के एटमॉस्फेयर को बनाए रखें। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, आपने एयर को ठंडा किया या ठंडे से गर्म किया तो ये भी एक एयर ट्रीटमेंट में ही आता है। उसी के साथ ह्यूमिडिफिकेशन है, डीह्यूमिडिफिकेशन है, ये भी एक एयर ट्रीटमेंट के अंदर अंतर्गत आ जाएगा। और उसी के साथ अगर मैं बात करूं air filtration की, तो ये भी एक एयर ट्रीटमेंट के अंदर ही आ जाता है। तो ये सारी चीज़ें HVAC system का एक बेस है। HVAC system लगाया ही इसलिए जाता है कि आप ह्यूमन कंफर्ट के हिसाब से एयर के टेम्परेचर को चेंज करें, उसमें जो पानी का रेशियो है उसको कम ज़्यादा करें या उसको फिल्टर करें। तो यही एक बेस है HVAC system का, जिसके अंदर आपका air filtration एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो air filtration की ज़रूरत क्यों पड़ती है? क्योंकि इसके अंदर कई सारे पॉल्यूटेंट होते हैं, प्रदूषक कारक होते हैं, जो कि क्या करते हैं, हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम से एंटर करते हैं, हमारे ब्लड स्ट्रीम में पहुंच जाते हैं, जो कि काफ़ी खतरनाक हो सकते हैं उन लोगों के लिए जो कि काफ़ी ज़्यादा बीमारी से जूझते हैं या जिनको काफ़ी ज़्यादा बीमारी है, या बुज़ुर्ग, बड़े बुज़ुर्ग जो होते हैं और बच्चे, जितने भी ये सेंसिटिव कैटेगरी वाले, सेंसिटिव कैटेगरी में कौन लोग आते हैं, बच्चे हो गए और जो बड़े बुजुर्ग हैं और जो बीमार होते हैं, इनको सेंसिटिव कैटेगरी में रखा जाता है क्योंकि जो पॉल्यूटेंट है इनको काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट डालते हैं। कोविड कोविड के टाइम पे आपने देखा होगा जो गवर्नमेंट थी उन्होंने गाइडलाइंस निकाली थी, जो सेंसिटिव कैटेगरी के लोग हैं उनको घर के अंदर ही रहना था, जैसे कि बच्चे, बड़े बुजुर्ग और जो बीमार लोग थे खास करके उनको कोविड के टाइम पे घर में रहने की सलाह दी गई थी, क्योंकि जो पॉल्यूटेंट था या वायरस था, जो कोविड वायरस था, वो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट डालता और काफ़ी जल्दी इन बच्चों पे या बड़े बुजुर्ग पे इम्पैक्ट पड़ता है इन सारी चीज़ों का।
तो इसी तरीके से जो एयर है उसके अंदर कई सारे पॉल्यूटेंट्स होते हैं, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड, आपका sulphur dioxide, nitrogen dioxide, lead हो गया, और एक होते हैं पार्टिकल्स जो कि बहुत माइनर होते हैं, जिसको आप पीएम कहते हैं, पार्टिकुलेट मैटर कहते हैं। आजकल आपने एयर, जो एयर क्वालिटी इंडेक्स होती है उसमें जो पीएम टेन या पीएम टू पॉइंट फाइव करके टर्म आपने देखा होगा, कई डिस्प्ले पे ये लगा रहता है। पीएम टेन यानी कि जो टेन माइक्रोन के जो पार्टिकल्स होते हैं उनको पीएम टेन या उससे नीचे के जो पार्टिकल्स है उसमें रखा जाता है। पीएम टू पॉइंट फाइव जो टू पॉइंट फाइव माइक्रोन तक के पार्टिकल्स होते हैं उसको PM two two point five particulate matter के अंदर रखा जाता है। तो ये पार्टिकल्स बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं जो कि नॉर्मल आई से हमें नहीं दिखाई देते हैं। अगर मैं एग्जांपल दूँ, जो हमारा एक बाल होता है उसका एक डायामीटर या उसका साइज जो होता है गोलाई, वो करीबन 50 टू 70 माइक्रोन की होती है। अब लगा लीजिए जो 10 माइक्रोन या 2.5 माइक्रोन या 2.5 माइक्रोन का जो मैंने आपको बताया पीएम पार्टिकुलेट मैटर, वो कितना छोटा होगा जो हमें नॉर्मल आई से नहीं दिखाई देता है। तो ये एयर में मिक्स होते हैं और लिक्विड सॉलिड फॉर्म में हो सकते हैं या धुएं के रूप में, गैसियस फॉर्म में, ये बहुत सारी फॉर्म में हो सकते हैं जो कि आसानी से किसी भी इंसान के रेस्पिरेटरी सिस्टम में एंटर कर सकते हैं और बाद में, अभी नहीं तो बाद में कभी ना कभी वो उस इंसान को डैमेज पहुंचा सकते हैं या उसके सेहत को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो ये बात कर ली हमने air filtration और एयर पॉल्यूटेंट के बारे में कि क्यों हमें air filtration की ज़रूरत पड़ती है। तो चलिए अब बात करते हैं स्टैंडर्ड्स के बारे में। तो जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन है या एशरे है, उन्होंने कई सारे ऐसे रेटिंग्स दे रखे हैं या स्टैंडर्ड सेट कर रखे हैं फिल्टर्स के लिए, जिसके अकॉर्डिंग आप उनको परचेज करेंगे। कहाँ पर कौन से फिल्टर की ज़रूरत पड़ती है, कौन सा फिल्टर कितने माइक्रोन तक के डस्ट पार्टिकल को होल्ड कर सकता है, ये सारे स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं आईएसओ के थ्रू या एशरे के थ्रू। तो आप उस, उसी स्टैंडर्ड्स के हिसाब से इन सारे फिल्टर्स को परचेज करते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं, कहीं पर आपने देखा होगा pre फिल्टर का ही इस्तेमाल किया जाता है। pre फिल्टर 10 या 15 से 20 माइक्रोन तक के डस्ट पार्टिकल, जो मोटा मोटा धूल आप देखते हैं हवा में, उसको रोक सकता है। उसके बाद आपने देखा होगा Hepa फिल्टर, जो कि बहुत ज़्यादा माइनर यानी कि two zero point three micron तक के जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं उसको रोक सकता है। तो इन दोनों में ये डिफरेंस होता है। तो इनको दोनों को अलग अलग कैटेगरी में रखा गया है। इसको जो डाटा टेबल है मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। तो अलग अलग जितने भी फिल्टर्स हैं सबके लिए स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं, कौन सा फिल्टर किस तरीके का डस्ट पार्टिकल को रोक सकता है और किस तरीके के फिल्टर्स की आपको ज़रूरत है, तभी आप उन फिल्टर को परचेज कर सकते हैं। अब बात करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया सेंसिटिव कैटेगरी, वैसे ही आता है एक सेंसिटिव जोन। जैसे कि अगर मैं बताऊं हॉस्पिटल है, वहाँ पर कई सारे पेशेंट्स होते हैं, तो वहाँ पर आपको इस तरीके के ahu की या तीन या चार लेयर की फिल्ट्रेशन की ज़रूरत पड़ती है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि कहाँ पर आपका सिंगल वॉल फिल्ट्रेशन होता है और कहाँ पर तीन या चार वॉल फिल्ट्रेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो हॉस्पिटल जो लाइन है वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा तीन या चार लाइन की जो फिल्ट्रेशन होती है, वॉल बनाई जाती है, जिसमें HEPA filter, fine filter, micro V या आपका पॉकेट टाइप का फिल्टर और pre फिल्टर तो होता ही है। pre फिल्टर आपको हर जगह देखने को मिलता है क्योंकि वो प्राइमरी फिल्टर होता है।
तो हॉस्पिटल लाइन में और ऐसी इंडस्ट्री जहाँ पर एयर का काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है, उसके पॉल्यूटेंट का काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है, आपको एक स्पेसिफिक एटमॉस्फेयर बना के देना होता है। जैसे इंडस्ट्री में कोई प्रोडक्शन कंपनी है, कुछ ऐसा प्रोडक्ट बना रही है जिसके लिए आपको एक स्पेसिफिक एटमॉस्फेयर बना के देना है, ह्यूमिडिटी कंट्रोल करनी है, वहाँ पर एयर में जो पॉल्यूटेंट है, वायरस है, बैक्टीरिया है, उनको कंट्रोल करना है, तो वहाँ पर इस तरीके की तीन चार लेयर बनाई जाती है जिसमें Hepa फिल्टर भी होता है। Hepa फिल्टर काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता है, इसलिए वो हर एक एच यू के अंदर आपको देखने को नहीं मिलता है। इसलिए कहीं पर आपको सिंगल वॉल देखने को मिलती है, कहीं पर तीन चार लेयर की वॉल देखने को मिलती है और तीन चार लेयर की वॉल वहीं पर आपको देखने को मिलेगी जहाँ जहाँ पर आपका सेंसिटिव जोन होगा या जहाँ पर आपके सेंसिटिव लोग रहते होंगे, जैसे कि पेशेंट्स होते हैं जिनको बीमारियाँ होती है काफ़ी, जिनका इलाज चल रहा होता है, तो वहाँ पर क्या होता है, बाहर का जो पॉल्यूटेंट है या एयर है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट डालती है उन पर। तो वहाँ पर आपको तीन या चार लेयर की वॉल देखने को मिलती है फिल्ट्रेशन की। तो चलिए अब बात कर लेते हैं फिल्टर्स के बारे में। तो सबसे पहले आता है आपका pre फिल्टर, जिसको आप प्राइमरी फिल्टर भी कहते हैं, और ये कॉमन फिल्टर होता है। ये आपको हर एक जगह पे देखने को मिलता है जहाँ पर सिंगल वॉल फिल्ट्रेशन हो, चाहे पर जहाँ पर तीन या चार लेयर की फिल्ट्रेशन वॉल बनाई जाए, वहाँ पर ये सबसे पहले या प्राइमरी फिल्टर आपको देखने को मिलता है। इसलिए इसको pre फिल्टर बोलते हैं। यानी कि फिल्टर्स के सबसे आगे जो आपको लेयर देखने को मिलेगी वो pre फिल्टर की होगी। अगर सिंगल फिल्टर होगा तो वो pre फिल्टर ही होता है। तो इसमें क्या होता है, आपकी दो लेयर होती है, इसको प्लेटेड टाइप का भी कहते हैं, प्लेटेड टाइप या बॉक्स टाइप का भी हो सकता है। प्लेटेड टाइप इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें जो आगे का सरफेस होता है उसमें आपको वेव्स देखने को मिलती है, यानी कि लहर देखने को मिलती है, जिसमें आपके दो तरीके के मटेरियल का यूज़ किया जा सकता है। आगे का जो मटेरियल होता है वो काफ़ी ज़्यादा बारीक होता है और पीछे वाला जो मटेरियल होता है वो थोड़ा सा हार्ड होता है, जिससे कि एक तो आगे वाले को सपोर्ट मिले, आगे वाले मटेरियल को, और जो ये वेवी फॉर्म है वो बन, बने रहे, उसमें कोई भी दिक्कत ना आए। ये वेवी फॉर्म बनाने का जो कॉन्सेप्ट है वो इसलिए है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो डस्ट पार्टिकल है वो फिल्टर से अटैच हो पाए या अरेस्ट हो पाए और जो आगे है अच्छी एयर जा पाए या हेल्थी एयर जा पाए। इसको आप वॉश कर सकते हैं, pre फिल्टर को वॉशेबल फिल्टर भी कह सकते हैं, इसको आप धो के वापस से रीयूज़ भी कर सकते हैं, जबकि बाकी फिल्टर्स में ऐसा नहीं होता है। बाकी फिल्टर को आपको यूज़ करना होता है और एक लिमिटेड टाइम पीरियड के बाद उनको चेंज करना होता है। तो pre फिल्टर आपको प्लीटेड टाइप में भी देखने को मिल जाता है, बॉक्स टाइप में भी देखने को मिल जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा सस्ते भी होते हैं और इसीलिए इनका यूज़ आपको हर जगह पे देखने को मिलता है। pre फिल्टर के बाद हो सकता है तो pocket फिल्टर या बैग फिल्टर का इस्तेमाल किया जाता है, कहीं पर fine फिल्टर या माइक्रोवेव फिल्टर का इस्तेमाल किया जाता है और कहीं पर Hepa फिल्टर डायरेक्ट ही लगा होता है। ज़रूरी नहीं है कि हर तरीके के फिल्टर हो। मैंने जैसे स्टार्टिंग में बताया था कि जिस तरीके के आपको air filtration की ज़रूरत है उसी तरीके के फिल्टर का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो बात कर लेते हैं अभी pocket टाइप या बैग टाइप फिल्टर के बारे में। तो ये भी रीयूजेबल नहीं होता है, इसको आपको एक बार यूज़ करना होता है, उसके बाद आपको इसको चेंज करना होता है। और ये कुछ बैग की तरह दिखता है, यानी कि इसकी जो pocket होती है वो काफ़ी लंबी होती है और ये जो pre फिल्टर है उससे कम माइक्रोन के डस्ट पार्टिकल को अरेस्ट कर सकता है। जैसे मैंने बताया pre फिल्टर में आपका 15 से 20 micro माइक्रोन तक के जो पार्टिकल्स होते हैं, डस्ट पार्टिकल जो धूल मिट्टी होती है, उसको अरेस्ट करने के लिए लगाया जाता है। जितनी भी मिट्टी होती है वो pre फिल्टर पे अटैच हो जाती है। उसके बाद अगर जो pre फिल्टर से निकल के जो पार्टिकल्स चले जाते हैं एचयू के अंदर की तरफ, तो वो बैग टाइप के फिल्टर अटैच कर लेता है उसको या अरेस्ट कर लेता है और उसके बाद वो फ्रेश एयर आगे को भेजता है। pocket टाइप या बैग टाइप के फिल्टर के बाद आते हैं fine फिल्टर या माइक्रोवेव फिल्टर। ये दिखते एकदम प्लीटेड टाइप की तरह हैं या pre फिल्टर की तरह हैं, जिसके आगे की तरफ आपको सेम मटेरियल देखने को मिल जाता है जैसे pre फिल्टर में आपको देखने को मिला था। बट इसके जो बाद है, इसके बाद में आपको एल्यूमिनियम देखने को मिलता है या इसका जो डायमीटर है बीच का वो काफ़ी ज़्यादा लंबा होता है। इसमें साइज़ का थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिलता है प्लीटेड टाइप या pre फिल्टर के मुकाबले, और जो एरिया है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा होने के वजह से ये काफ़ी ज़्यादा डस्ट पार्टिकल को अरेस्ट कर सकता है और उससे छोटे डस्ट पार्टिकल को भी अरेस्ट कर सकता है। इन सारे फिल्टर्स के बाद आता है लास्ट वाली लेयर Hepa फिल्टर की, जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होते हैं और हर जगह आपको नहीं देखने को मिलते हैं। तो Hepa फिल्टर जो होता है आपका high efficiency particulate air filter कह कह सकते हैं आप इसको। तो ये 0.3 माइक्रोन तक के पार्टिकल्स को अरेस्ट कर सकता है और इससे बड़े पार्टिकल्स को भी अरेस्ट करता है और इसकी जो इफिशियंसी है वो 90 या 95 परसेंट से ऊपर रहती है। इसके वजह से ये काफ़ी ज़्यादा इफिशियंट होता है और इसका इस्तेमाल हॉस्पिटल में काफ़ी मात्रा में किया जाता है या लैब्स के अंदर या कोई एक ऐसी इंडस्ट्री हो जहाँ पर आपको कोई भी पॉलन, बैक्टीरिया या वायरस या जो धूल मिट्टी के कण होते हैं छोटे छोटे, इनको रोकने के लिए Hepa फिल्टर काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट होता है और ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होता है जैसे मैंने आपको बताया, इसलिए ये आपको हर एक एचयू के अंदर नहीं देखने को मिलता है। Hepa फिल्टर का जो डायमीटर होता है काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, जिसके अंदर जिगजैग फॉर्मेशन में एल्यूमिनियम की सीट भी आपको देखने को मिलती है, जिसके वजह से ये बारीक से बारीक पार्टिकल को आसानी से अरेस्ट कर सकता है। बट इसके ज़्यादा कॉस्टली होने की वजह से ये आपको हर एक एचयू के अंदर नहीं देखने को मिलता है। जहाँ पर air filtration की ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस होती है, वहीं पर आपको ये Hepa फिल्टर देखने को मिलता है। तो ये थे सारे फिल्टर्स, आई होप आपको समझ में आए होंगे। fine फिल्टर, micro we और pre filter, HEPA filter, pocket type के फिल्टर और इसी के साथ एक और कार्बन टाइप का फिल्टर भी होता है जो कि जिसके अंदर एक्टिवेटेड कार्बन होता है और ये आसानी से आपके जो पार्टिकल्स होते हैं, चाहे वो लिक्विड फॉर्म में हो या सॉलिड फॉर्म में, उनको अरेस्ट कर सकता है। और ये प्लीटेड टाइप में भी आपको देखने को मिलता है, बॉक्स टाइप में भी देखने को मिलता है। तो इनमें से कई ऐसे फिल्टर्स हैं जिनके दो या तीन या चार मॉडल आपको देखने को मिल सकते हैं। वो डिपेंडेबल है वो किस टाइप के आपके एचयू के अंदर आपको चाहिए वो फिल्टर, वो आप जाके सर्च कर सकते हैं आसानी से। तो ये थी वीडियो air filtration और फिल्टर्स के ऊपर। आई होप आपको समझ में आई होगी। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियोस आपको अच्छा लगता है, आपको यहाँ से कुछ जानकारी मिलती है या आप यहाँ से कुछ सीख के जाते हैं नया, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर ड्रॉप कर दीजिएगा। और मिलते हैं इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।